Hello champions, welcome back to lets score100। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो है why do we need political parties, and जो चैप्टर है वो हमारा है political parties. ये चैप्टर, अ, बहुत ही आसान और क्यूट सा चैप्टर है। आप लोग अगर ध्यान से पढ़ेंगे और समझेंगे तो इस पे, इस चैप्टर पे बनने वाले सारे क्वेश्चंस को बहुत ही आसानी से आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। और ये जो टॉपिक पर्टिकुलर आज हम पढ़ने वाले हैं, इससे 1 मार्कर, 2 मार्कर, 3 मार्कर और 5 मार्कर क्वेश्चंस इस पे बनेंगे। और मैं ऐसी ट्रिक्स आप लोगों से शेयर करूंगा कि आपको 2 मिनट में political parties के फंक्शंस चुटकियों में याद हो जाएंगे, है ना। तो चलिए इसी के साथ शुरू करते हैं। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं political parties. दोस्तों जैसे ही, अ, political parties word हम हमारे, अ, मतलब political parties word हमें सुनाई पड़ता है, political parties word सुनते ही दिमाग में, आ, जो पॉलिटिकल लीडर्स होते हैं इनकी इम-, इमेज जो है फ्लैश होते हैं, राइट। जैसे कि मोदी जी की, राहुल गांधी जी की, राइट। तो अब मोदी जी मीन्स कमल का फूल एंड राहुल गांधी जी मीन्स हाथ का पंजा। बेसिकली ये मतलब political parties एंड ये जो उनके इलेक्शन सिंबल्स होते हैं, कॉमन मैन इन्हीं के थ्रू, आ, पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस को समझता है। फॉर एग्जाम्पल, आप और मैं जितने प्रिविलेज्ड हैं, हाँ हाँ आप प्रिविलेज्ड हैं क्योंकि एक, आप एक अच्छे स्कूल में पढ़ते हैं। हमारे देश की आज भी 26% आबादी लिटरेट नहीं है, पढ़ी लिखी नहीं है, राइट। तो वो जो 26% यानी हमारा लिटरेसी रेट आज भी 74% ही है, राइट। तो जो 26% आबादी पढ़ी लिखी नहीं है, फॉर एग्जांपल जो सिटीज़ में रिक्शा पुलर्स हैं या कंस्ट्रक्शन साइट्स पे काम करने वाली लेबर है अर्बन एरियाज में या फैक्ट्रीज में, अर्बन एरियाज में, है ना, और या जो गांव में जो खेत खलिहान में मजदूर काम करने वाले हैं, उनको ये नहीं पता होता कि कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है या इंडिया में what kind of government do we have in our country, what form of government do we have in our country. हाँ, what form of government से याद आया, आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं कि what form of government do we have in our country, right. जैसे यूएसए में क्या है, प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, मैंने थोड़ा सा हिंट दे दिया है, तो आप लोग इसका आंसर जरूर करें, यह आपका होमवर्क हो गया, राइट। तो आइए देखते हैं। देखिए ये, आ, मोदी जी हैं हमारे, आप प्राइम मिनिस्टर आप लोग जानते ही हैं, ये, आ, इनकी पार्टी का इलेक्शन सिंबल है। उसके बाद ये, ये जीत, ये कांग्रेस भी नेशनल पार्टी है, बीजेपी भी नेशनल पार्टी है। ये देखिए बीएसपी है, बहुजन समाजवादी पार्टी, आ, जिसकी, आ, मुखिया मायावती जी हैं, ये भी एक नेशनल पार्टी ही है। और ये एक ये आप इलेक्शन सिंबल देख रहे हैं, ये, ये एक political parties है जो इसी साल जिसको नेशनल पार्टी का स्टेटस मिले, मिला है, इलेक्शन कमीशन ने दिया है। आप लोग कमेंट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं कि ये कौन सी political party है, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट स्लाइड पे हम लोग ये देखने जा रहे हैं कि हम्म, देखते हैं क्या क्या है नेक्स्ट स्लाइड में। सबसे पहले मैं देखेंगे political parties are easily one of the most visible, most visible institutions, easily one of the most visible institutions of a democracy, right. आप लोग जानते हैं डेमोक्रेसी के आ, ढेर सारे इंस्टीट्यूशंस होते हैं, राइट। आ, उसमें से पार्लियामेंट भी एक है, हाँ, उसमें हम यहाँ पे सबका नाम नहीं लेंगे, बट एक लेमैन के लिए, लेमैन के लिए political party सबसे ज़्यादा विजिबल इंस्टीट्यूशन है, right. For most ordinary citizens democracy is equal to political parties, right. जैसे हम लोगों ने समझा कि जो, आ, हमारे, हमारी कंट्री की 26% पॉपुलेशन पढ़ी लिखी नहीं है, वो political parties को जानती है और उनके लीडर्स को जानती है, उसको बहुत ज़्यादा समझ नहीं होती ये कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है, हम गवर्नमेंट किस तरीके से फंक्शन करती है, right. At the same time this visibility does not mean popularity. ये जो, अ, political parties and political leaders जिसे हम न्यूज़ में देखते हैं, अखबारों में पढ़ते हैं, टीवी पे देखते हैं, तो हर कोई जानता है, बट जैसे ही political parties का नाम आता है, आ, लोगों के दिमाग में करप्शन की इमेज आती है, राइट। और अच्छा, ये गलत भी नहीं है, political parties का नाम आते ही या पॉलिटिकल लीडर्स का नाम आती है, अगर किसी, आ, ज़्यादातर जनता के मन में जो पॉलिटिकल या जो करप्शन का, आ, ख्याल आता है या, आ, वो गलत नहीं है, इसमें सच्चाई भी है थोड़ी बहुत। फॉर एग्जाम्पल देखिए, most people tend to be very critical of political parties. हम में से ज़्यादातर को लगता है कि जितनी भी प्रॉब्लम है कंट्री में उसके लिए सारी की सारी political parties ही जिम्मेदार हैं। ऐसा नहीं है, बट इसमें सच्चाई है, क्योंकि political parties के कुछ लीडर्स, अ, जैसा कि आप हमारे लालू जी को देख सकते हैं, एंड ये तब तो, तब तो आप लोग बॉर्न भी नहीं हुए थे, ये जो, अ, फॉडर स्कैम हुआ था जिसके, अ, जिसके केस, अ, जिसका केस आज तक भी चल रहा है, एंड आए दिन लालू जी, अ, जेल से अंदर बाहर होते रहते हैं। और दूसरा केस ये है, आप लोग सुनेंगे तो होश उड़ जाएगा, ये केस है 2011 का, आ, 2010 या 11 का है, जब, अ, मनमोहन सिंह प्राइम मिनिस्टर थे, टू जी स्कैम हुआ था, 1.76 लाख करोड़, यानी 1 लाख करोड़ प्लस 76 लाख करोड़, यानी लगभग 2 लाख करोड़ का स्कैम हुआ था। ये, ये मिस्टर मिनिस्टर थे उस समय, राइट। ये टू जी स्पेक्ट्रम स्कैम हुआ था, राइट। तो जो कॉमन मैन के दिमाग में political parties की जो इमेज है या जो लीडर्स की इमेज है, नेगेटिव, उसमें कहीं कहीं थोड़ी बहुत सच्चाई भी है, बट सारी प्रॉब्लम्स के लिए political parties ही जिम्मेदार है, ये सच नहीं है, राइट। अब देखिए क्या है, people, people tend to blame parties for all that is wrong with our democracy and our political life. गलती है ना, मोस्ट ऑफ अस थिंक कि, अ, जितनी भी प्रॉब्लम्स है कंट्री की उसके लिए सारे के सारे पॉलिटिकल लीडर्स या political parties ही जिम्मेदार हैं। हाफ ट्रूथ है ये। चलिए दूसरा next point, parties have become identified with social and political division. ये बात तो बिल्कुल सही है। अगर आप बारीकी से देखें, अगर आप अपने क्लासमेट्स से बात करें तो आप पाएंगे कि कोई कांग्रेस का सपोर्टर है। आप करिएगा जरूर, ट्रस्ट मी, आप कुछ आप, आ, बारीकी से ऑब्जर्व करेंगे कि आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। अगर अपने क्लासमेट से आप बात करिए या अपने रिलेटिव से बात करिए। कई बार तो मैंने देखा है कि हस्बैंड किसी और पार्टी के सपोर्टर हैं, वाइफ किसी और पार्टी की सपोर्टर है, बच्चे किसी और पार्टी के सपोर्टर हैं, और ये रियलिटी है, राइट। क्योंकि हर पार्टी की आइडियोलॉजी अलग है, हर पार्टी का देश की, देश के विकास में कंट्रीब्यूट करने का तरीका अलग है, है ना, और जिसमें कोई बुराई भी नहीं है। तो parties have become identified with social and political division. तो हर पार्टी की एक अपनी फैन फॉलोइंग है, तो इस सोसाइटी क्या हो जाती है, डिवाइड हो जाती है, राइट। तो इसीलिए कहा जाता है parties have become identified with social and political division, right. Now अभी तक तो हम लोग इंट्रोडक्शन पार्ट कर रहे थे, क्वेश्चन अब यहां से आना शुरू होगा। जो हमारा पहला क्वेश्चन आ सकता है वो ये होगा, what do we mean by political party. इस पे वन मार्कर आ सकता है और टू मार्कर आ सकता है। आइए समझते हैं पहले, फिर देखते हैं कि अगर वन मार्कर आता है तो क्या लिखना होगा, टू मार्कर आता है तो कितना लिखना होगा। पहला देखिए, व्हाट इज political party. अगर वन मार्कर होगा तो डिफाइन political party और व्हाट इज political party ये आएगा। और political party क्या होती है, अ political party is, अब देखिए पार्टी वर्ड से पता चल जाता है कि कोई एक इंसान नहीं है, मोर देन वन पर्सन है, राइट। पार्टी का मतलब ये होता है political party a group of people. ये कीवर्ड है, आप प्लीज प्लीज नोट करिए, नोटिस करिए, ध्यान दीजिए। A political party is a group of people who come together. किस लिए आते हैं? क्रिकेट मैच खेलने के लिए नहीं, क्रिकेट मैच खेलने के लिए नहीं आते, वो इलेक्शन कॉन्टेस्ट करके गवर्नमेंट पावर को हासिल करने के लिए आते हैं, right. So a political party is a group of people who come together, ये कीवर्ड्स हैं। किस लिए आते हैं? To contest elections and hold power in the government. Because आज देखिए मोदी जी हमारी, अ, कंट्री के प्राइम मिनिस्टर हैं, या बीजेपी को मेजोरिटी मिली 2019 के इलेक्शन में, तो क्या क्या उन्होंने इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया और हम लोगों ने उनको जिताया, क्योंकि हमें लगा कि मोदी जी ने प्रॉमिस किया था ना कि हम न तो खाएंगे और न तो खाने देंगे, तो हमें लगा कि भाई करप्शन जाने वाला है, और काफ़ी हद तक आ, हम देख सकते हैं कि इसमें सच्चाई भी है। आ, उतने अब केसेस करप्शन के नहीं आ रहे हैं जितने पहले आया करते थे, है ना।
तो इसलिए हम लोगों ने वोट दिया, मोदी जी काम कर रहे हैं, है ना। तो अब देखिए इसको समझते हैं एक बार, रिवीजन, इसको क्विक रिकैप करते हैं। political party क्या होती है सबसे पहले समझिए। Political party is a group of people. ये ग्रुप ऑफ पीपल स्कैटर्ड नहीं होते, दे कम टुगेदर, राइट, दो रीजन से, to contest elections and hold governmental power. Election win करने के बाद क्या करते हैं ये लोग, गवर्नमेंट फॉर्म करते हैं, राइट। तो अगर वन मार्कर में आएगा तो आप केवल इतना ही लिखेंगे कि political party की डेफिनेशन केवल इतने ही लिखेंगे। बट अगर क्वेश्चन आ जाता है एक्सप्लेन political party और discuss what, discuss political party यार what do mean by political party, अगर टू मार्कर में आएगा तो ये दोनों पॉइंट्स आपको लिखने होंगे। पहला पॉइंट तो ये, दूसरा ये, these group of people agree on some policies and programs. For example जितने भी कांग्रेस के लीडर्स हैं या जितने भी बीजेपी के लीडर्स हैं वो सारे एक पॉलिसी और प्रोग्राम पर एग्री करते हैं, तभी सेम पार्टी में काम कर रहे हैं, यानी उनकी आइडियोलॉजी क्या होगी, सेम होगी, एक जैसी होगी। तो इसीलिए लिखा है these group of people agree on some policies and programs for the society with a view to promote the collective good. और उन, वो स्ट्रांगली बिलीव करते हैं कि जो उनकी आइडियोलॉजी है वो बेस्ट है कंट्री के डेवलपमेंट के लिए, right. Political parties try to and and वो बिलीव करते हैं बेस्ट इसीलिए political parties try to persuade people with their policies. Political parties try to persuade people why their policies are better than the others. While campaign, जब वो लोग कैंपेन कर रहे होते हैं तो वो जनता के सामने, अपने फॉलोअर्स के सामने भी बात रखते हैं कि हमारी पॉलिसीज क्यों बेटर है, राइट। अब जैसे पाकिस्तान बहुत परेशान किया करता था, मोदी जी मोदी जी गए घुस के मार के चले आए, तो बदमाशियां तो पाकिस्तान अब भी कर रहा है, बट उतना ज़्यादा नहीं उछल रहा है जितना पहले उछला करता था, राइट। तो मोदी जी को लाने का कुछ ना कुछ फायदा तो हमें मिल ही रहा है, राइट। एंड मोदी जी ने अश्योर किया था हम ऐसा करेंगे, है ना, इसलिए दूसरा एक तो करप्शन रीजन था, टू जी स्कैम बहुत बहुत बड़ा अपने आप में बहुत बड़ा करप्शन था, राइट। और दूसरा पाकिस्तान जो परेशान कर रहा था। They seek to implement these policies. अब मोदी जी ने प्रॉमिस किया था कि भाई करप्शन, हालांकि उन्होंने बोला था कि आ, वो ब्लैक मनी लाएंगे, वो नहीं लाए, हाँ, लेकिन आ, कुछ कुछ जो प्रॉमिसेस उन्होंने किया था वो फुलफिल कर रहे हैं, है ना। तो हम लोगों ने वोट दिया, तो मोदी जी ने क्या कर रहे हैं या क्या कर रहे हैं, they seek to implement political parties जो at the time of campaign, जब कैंपेन कर रहे थे जो हमसे प्रॉमिसेस करते हैं, और जब वो पार्टी, जब वो पर्टिकुलर पार्टी इलेक्शन के बाद मेजोरिटी उसे मिल जाती है तो गवर्नमेंट फॉर्म करती है, तो जो प्रॉमिसेस हम लोगों से किए होते हैं तो उन क्या करते हैं उन प्रॉमिसेस का, they seek to implement these policies by winning popular support through the elections, right. तो अगर टू मार्कर में आएगा तो आप ये फोर, बेसिकली पहला पॉइंट जिसमें ये दो पॉइंट है, दूसरा पहला और दूसरा दोनों पॉइंट लिखेंगे, ठीक है।
चलिए टू मार्क हो गया। Political parties reflect fundamental political divisions in a society. जैसा इस लोग, इसको हम लोगों ने पढ़ा कि सोसाइटी में जितने भी लोग हैं वो अलग-अलग political parties के सपोर्टर्स होते हैं और सबके हर जो सपोर्टर्स होते हैं उनके भी अपने अलग-अलग इंटरेस्ट्स होते हैं, डिपेंडिंग ऑन दैट। पहला ये हो सकता है कि जो अगर, अगर आप या मैं किसी political party को सपोर्ट कर रहे हैं तो हो सकता है उस political party की हमें आइडियोलॉजी बहुत अच्छी लगी हो, या दूसरा रीजन भी हो सकता है उस political party के लीडर बड़े ही कैरिस्मेटिक पर्सनैलिटी के हों, यानी उस political party के जो लीडर है उन, उनकी पर्सनैलिटी हमें बहुत अच्छी लगती है। जैसे कि मोदी के, मोदी जी के केस में बीजेपी के ज़्यादा लोग सपोर्टर इसीलिए हो जाते हैं क्योंकि मोदी जी से वो प्रभावित होते हैं। इसी तरह जवाहरलाल नेहरू और इंदिरा गांधी जी से लोग प्रभावित हुआ करते थे और उस कांग्रेस पार्टी से जुड़ा करते थे, है ना। So political parties reflect fundamental political division, और इस, इस, इस तरह से आ, हमारी सोसाइटी में एक फंडामेंटल पॉलिटिकल डिवीजन देखने को मिलता है। Parties are about a part of the society and thus involve, ये आगे आपका वन मार्कर, दस इन्वॉल्व पार्टीजनशिप। आपने देखा होगा कभी-कभी political parties के दो अलग-अलग political parties के फॉलोअर आपस में लड़ाई तक कर लेते हैं। आप अपनी क्लास में भी देख सकते हो या आप अपने मोहल्ले में आप देख सकते हो, है ना। हालांकि वो उतनी बड़ी बात नहीं होती, but because one is not ready to listen to the you know point of view of other person, तो लोग लड़ाई तक कर लेते हैं, है ना, which is not healthy but this is reality. अब देखिए वन मार्कर क्वेश्चन इस पे आ सकता है, दो क्वेश्चन बनेगा। पहला, पहला वन मार्कर हो सकता है कि what is, who is partisan and what is partisanship. पहले समझते हैं पार्टीजनशिप क्या होती है। पार्टीजनशिप में क्या होता है, लोग इतने ब्लाइंड होके काम करते हैं कि वो उनका ये मानना होता है कि मैं जो कह रहा हूं, मेरी जो पार्टी कर रही है वही सच है, दूसरे के पॉइंट ऑफ व्यू में कोई सच्चाई है ही नहीं। हालांकि ये सही नहीं होता। आइए एक बार देखते हैं पार्टीजनशिप अगर आता है वन मार्कर में आप यह लिखेंगे पार्टीजनशिप क्या होता है, it is a tendency to take a side, right. हालांकि उनको पता होगा इसमें कुछ कमी है, लेकिन वो स्टैंड लेंगे कि नहीं हम सही हैं और उसको प्रूव भी करेंगे। Partisanship is tendency to take a side and inability to take a balanced view. तो ये दो कीवर्ड अगर आप याद कर लें, पार्टीजनशिप लिखने, अगर आंसर आप लिख रहे हैं तो पार्टीजनशिप क्या होता है, a tendency to take a side and inability to take balance view on an issue. कोई पर्टिकुलर इशू है जो पार्टीजन, जो पार्टीजनशिप होगी, यानी पार्टीजनशिप मतलब एक तरीके से समझिए तरफदारी, पक्षदारी, यानी किसी की साइड लेना। इस तरीके से साइड लेंगे कि उस इशू पे वो खुले दिमाग से सोच ही नहीं पाते, राइट। तो ये वन मार्कर क्वेश्चन आ सकता है। दूसरा, पार्टीजन कौन होता है?
आप भी पार्टीजन हो सकते हैं, मैं भी पार्टीजन हो सकता हूं, राइट। आइए देखते हैं क्या होता है। A person who is strongly committed to a party. आप लोग सुन-, सुना होगा, कुछ लोग बोलते हैं भाई हम तो कांग्रेसी हैं, भाई हम तो बीजेपी वाले हैं, कुछ भी हमें वोट बीजेपी को ही देना है या तो कांग्रेस को ही देना है। आप लोगों ने अगर आसपास देखिए तो इस तरह की बातें आप लोगों ने सुनी होगी। So a person who is partisan कौन होगा? A person who is strongly committed to a party और ग्रुप और अ फैक्शन। तो ये आपका ये वन मार्कर हो गया, आप लोग इसे याद कर सकते हैं, राइट। नाउ अब आ गया इस पे भी ना वन मार्कर क्वेश्चन आता है, components ऑफ political parties, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Components of a political party, basically किसी भी political parties के थ्री, uh, components होते हैं और इन components को याद करने के लिए आप components ऑफ political party एक हम डायग्राम से समझ सकते हैं components ऑफ political party को। ये मान लो ये पिरामिड हो गया, सबसे टॉप पे आते हैं लीडर, नंबर दो पे आते हैं एक्टिव मेंबर्स और नंबर थ्री पे हम लोग हैं। हम में से हर कोई किसी न किसी political party का फॉलोअर है। अब देखिए जैसे लीडर में, ये देखिए लीडर में अगर बीजेपी का एग्जाम्पल हम उठाएं, अगर बीजेपी का एग्जाम्पल उठाएं तो अमित शाह एंड मोदी जी हो गए। कांग्रेस का एग्जाम्पल उठाएं तो सोनिया गांधी और राहुल गांधी हो गए। उसके बाद अगर बीजेपी के ही एग्जाम्पल को आगे बढ़ाएं तो एक्टिव मेंबर्स, एक्टिव मेंबर्स कौन है? ये देखो बीजेपी ने अलग-अलग लोगों को स्टेट का प्रेसिडेंट बना रखा है। जैसे ये हैं mister Swatantra Dev Singh, state BJP president Uttar Pradesh, यानी उत्तर प्रदेश में बीजेपी को जितवाने की इनकी जिम्मेदारी है। कैसे करेंगे, पूरी तरह से इनकी, इनकी जिम्मेदारी है। इसी तरह के और भी, अ, अ, एक्टिव मेंबर्स हैं। तो क्या हुआ, अब political party has three components, और इसको याद करने का सबसे आसान तरीका है L A F, L A F, LAF, where L is for leader, A is for active member, F is for follower, right. तो लीडर ये हो गए, एक्टिव मेंबर्स ये हो गए। उसी तरह कांग्रेस या जितनी भी political parties हैं, हर स्टेट का एक उनका political party का चीफ होता है और उस पर्टिकुलर स्टेट में उस पॉलिटिकल, उस पर्टिकुलर political party को जितवाने की जिम्मेदारी उसी की होती है। तो हम लोगों ने लीडर्स देख लिया, एक्टिव मेंबर्स हम लोगों ने देख लिया, द फॉलोअर्स, ये देखिए ये मोदी जी हैं, ये फॉलोअर्स में आप हो सकते हैं, मैं हो सकता हूं, ये फॉलोअर्स हो गए। आई होप आप लोगों को ये, आ, कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है, three components of political party का, राइट। अब हम लोग पढ़ने वाले हैं अगली स्लाइड में। ये जब क्वेश्चन आएगा तो हमेशा फ-, देखिए इसमें ना दो तरह से क्वेश्चन आ सकता है, functions ऑफ political parties. तो आप लोग जानते हैं political parties के टोटल सेवन, टोटल सेवन फंक्शंस होते हैं। तो अगर फाइव मार्कर में आएगा तो आपको सारी हेडिंग्स लिखनी है टोटल सेवन, और सेवन के सेवन एक्सप्लेन भी करनी है। अगर टाइम कम पड़ रहा है तो हेडिंग्स सारी लिखो, एक्सप्लेनेशन में थोड़ा कट डाउन कर दो। और पता है ये जितनी सेवन हेडिंग्स हैं, इन सेवन हेडिंग्स पे भी टू मार्कर या थ्री मार्कर क्वेश्चन बन सकता है। उन पर्टिकुलर हेडिंग्स पे जब हम पहुंचेंगे तो उसको भी हम डिस्कस करेंगे, राइट। चलिए देखते हैं क्या कुछ है। So functions of political parties. Political parties क्या करती हैं? Fill political offices. Political offices मतलब अब जैसे जित प्राइम मिनिस्टर हो गए या जितने भी मिनिस्टर्स, ये मिनिस्ट्रीज एंड प्राइम मिनिस्टरशिप क्या है? पॉलिटिकल ऑफिस ही तो है। तो political parties fill political offices and exercise political power, right. और जब मिनिस्टर बन जाते हैं या प्राइम मिनिस्टर बन जाते हैं तो एक्सरसाइज करते हैं पॉलिटिकल पावर को to fulfil, to fulfil the promises they made during election campaign, right. So parties do so by performing a series of functions. आप लोगों को political parties के फंक्शंस को, अ, लर्न करने में दिक्कत होती है। <clears throat> मैं आज एक ऐसा फॉर्मूला आप लोगों से शेयर करूंगा कि आपको मजा आ जाएगा और आसानी से आपको लर्न हो जाएगा। पहले समझेंगे फिर ट्रिक बाद में शेयर करेंगे। क्या क्या political parties क्या क्या फंक्शन करती हैं डेमोक्रेसी में। टोटल सेवन फंक्शंस होते हैं। पहला देखते हैं, पहला फंक्शन क्या है। पहला फंक्शन है कॉन्टेस्ट इलेक्शंस। अभी वन बाय वन हम लोग डिटेल में समझेंगे। दूसरा फंक्शन क्या है, put forward different policies and programmes. जब ये लोग कैंपेन करने आते हैं तो बोलते हैं भैया हम आपके लिए गुड स्कूल्स बना देंगे, हम आपका बिजली का बिल माफ कर देंगे, हम आपके लिए गुड, आपके विलेज में गुड रोड्स बना देंगे, हम आपके लिए आपके खेतों की सिंचाई करने के लिए इरिगेशन के लिए ट्यूबवेल्स लगवा देंगे, कैनल्स बनवा देंगे, और आपके यहाँ जो इलेक्ट्रिसिटी की प्रॉब्लम, प्रॉब्लम है ट्वेंटी फोर सेवन हम इलेक्ट्रिसिटी देंगे। और अरविंद केजरीवाल जी तो मुफ्त की बिजली और पानी देके चीफ मिनिस्टर भी बन गए। हालांकि उन्होंने इससे ज़्यादा किया है, हॉस्पिटल्स में बहुत अच्छी व्यवस्था करी है, स्कूल्स में काफ़ी अच्छा, यहाँ तो हम लोग रह रहे हैं दिल्ली में देख रहे हैं, स्कूल्स में भी काफ़ी इंप्रूवमेंट किया है एंड, uh, uh, काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं, right. <clears throat> Form and political parties क्या करती हैं, फॉर्म एंड रन गवर्नमेंट भी करती हैं। अब देखिए इसको याद करने का एक ट्रिक आपको बताता हूं, हालांकि ये समझने वाली बात है। अब देखिए सबसे पहले क्या होता है, political parties क्या करती हैं, इलेक्शन कॉन्टेस्ट करती हैं। इलेक्शन कॉन्टेस्ट करते समय जब वो अपने प्रचार करने के लिए जाते हैं, अपना, आ, जब अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में जाते हैं तो वो जनता से कुछ प्रोमिसेस करते हैं, जिसे मैनिफेस्टो बोलते हैं। बोलते हैं हम आपके लिए स्कूल्स खोलेंगे, हम अच्छे हॉस्पिटल्स बना देंगे, हम आपका जो किसानों का कर्ज होगा उसे माफ कर देंगे, या इसी तरह के प्रॉमिसेस, जो भी मतलब प्रॉब्लम होती है उसको बोलते हैं हम दूर करेंगे। अब जैसे मोदी जी ने क्या प्रॉमिस किया था कि हम करप्शन दूर करेंगे, मोदी ने बोला था ना, न खाऊंगा न खाने दूंगा, राइट, और पाकिस्तान को ग-, उसके घर में घुस के मारूंगा, वो भी उन्होंने किया, राइट। तो इस तरह के प्रॉमिसेस होते हैं। तो पहला क्या होता है, कॉन्टेस्ट इलेक्शन। दूसरा क्या होता है, दूसरा क्या होता है, put forward different policies and programme, right.
तो कॉन्टेस्ट इलेक्शन हो गया, putting forward different policy and programmes हो गया, राइट। इसके बाद क्या हो गया, इलेक्शन हुआ। इलेक्शन होने के बाद मैं आपको political parties के फंक्शन याद करा रहा हूं, आप ध्यान से सुन लीजिए, ट्रस्ट में आपको याद हो जाएगा। फिर से रिपीट कर रहा हूं, सबसे पहले क्या होता है, political parties इलेक्शन कॉन्टेस्ट करती हैं। इलेक्शन कॉन्टेस्ट करते समय जब वो लीडर्स इलेक्शन कैंपेन पे जाते हैं तो वो they put forward different policies and programmes, यानी वो जनता को बताते हैं कि भैया हमें जिताओ, हम आपके लिए ये ये काम करेंगे, राइट। ये दो हो गया। अब क्या हुआ, इलेक्शन हो गया। इलेक्शन के बाद जो पार्टी जीत गई वो क्या करेगी, बहुत ही लॉजिकल है, जो पार्टी इलेक्शन में जीत जाती है, यानी जिस पार्टी को इलेक्शन में मेजोरिटी मिल जाती है वो क्या करती है, वो गवर्नमेंट फॉर्म करती है और गवर्नमेंट रन करती है। अब फॉर एग्जांपल 2019 के इलेक्शन में मोदी जी ने जो प्रोमिसेस किए थे, हम लोगों ने उन्हें वोट दिया, उन्होंने गवर्नमेंट फॉर्म करी और गवर्नमेंट रन कर रहे हैं, राइट। उसके बाद क्या होता है, जब गवर्नमेंट रन करने लग जाते हैं, गवर्नमेंट फॉर्म हो जाती है, तो गवर्नमेंट क्या करती है, एग्जीक्यूटिव क्या करती है, लॉज बनाती है, ठीक है। तो देखो कितना लॉजिकल है। पहला कॉन्टेस्ट इलेक्शन हुआ, इलेक्शन कॉन्टेस्ट करते समय जब वो अपने कॉन्स्टिट्यूएंसी, कॉन्स्टिट्यूएंसीज में जनता के सामने गए तो क्या किया उन्होंने, डिफरेंट पॉलिसीज एंड प्रोग्राम बताया कि हम आपके लिए काम करेंगे। अब इलेक्शन हो गया, रिजल्ट आ गया, रिजल्ट में जिस पार्टी को मेजोरिटी मिली उसने क्या किया, गवर्नमेंट फॉर्म करी और गवर्नमेंट रन कर रहे हैं, राइट। उसके बाद नेक्स्ट क्या होगा, मेक लॉज, लॉज बना रहे हैं, हाँ, तो ये चारों अच्छे से याद हो गए। जो पार्टी जीत गई वो लॉज बना रही है। अब क्या हो गया, गवर्नमेंट फॉर्म करके लॉज बना रही है। अब जो पार्टी इलेक्शन में लूज कर गई वो क्या करती है, अब देखिए ये चारों तो आपको बहुत आसानी से रिलेटेड है, लर्न हो गए होंगे। अब जो पार्टी इलेक्शन में हार जाती है, यहां से देखो, जो पार्टी, यहां से कहानी बदल गई, जो पार्टी इलेक्शन में हार जाती है वो क्या करेगी, वो ये करती है role of opposition, opposition party का काम करती है, है ना। अब उसके बाद और political parties का क्या फंक्शन होता है, ये शेप पब्लिक ओपिनियन होता है and provide access to government machinery and welfare scheme होती है। जो पार्टी जीत गई है वो भी पब्लिक ओपिनियन को शेप करने का काम करती है और जो पार्टी हार गई वो भी पब्लिक ओपिनियन को शेप करने का काम करती है। डिटेल में भी हम लोग इनकी डिटेलिंग जब करेंगे तब पढ़ेंगे। Provide access to government machinery and welfare schemes. So basically देखिए बहुत ही लॉजिकल है, सिंपल है ना। एक बार फिर से रिकैप करते हैं, क्विक रिकैप करते हैं फटाफट। Contest election, putting forward different policy and programmes, उसके बाद इलेक्शन का रिजल्ट आया, रिजल्ट में जो पार्टी को मेजोरिटी मिली उसने क्या किया, मेजोरिटी मिली क्या किया, गवर्नमेंट को फॉर्म किया और रन किया, फिर लॉस, मेकिंग लॉस किया। जो पार्टी हार गई उसने क्या किया, उसे रोल ऑफ अपोजिशन का रोल प्ले किया। उसके बाद शेपिंग ऑफ जो पार्टी जीती, मतलब जो जिस पार्टी ने गवर्नमेंट फॉर्म करी वो भी, और जो अपोजिशन में पार्टी है वो भी क्या करेगी, शेपिंग ऑफ पब्लिक ओपिनियन और access to government machinery and welfare schemes. आइए अब डिटेल में पढ़ते हैं फटाफट।
देखिए ये रहा हमारा अब डिटेल हर पॉइंट का। पहला जैसे कि हम लोगों ने पढ़ा था, पहला पॉइंट हम लोगों ने क्या पढ़ा था, पार्टीज कॉन्टेस्ट इलेक्शन। ध्यान देते हैं, अब इसकी डिटेलिंग होगी। पहले पॉइंट देखिए, parties contest elections. In most democracies elections are fought mainly among the candidates put up by political party. देखिए अब, अब आप देखेंगे कि अभी, अ, दो हज़ार चौबीस, two thousand two four, twenty four का इलेक्शन आने वाला है। आप लोग देखेंगे कि जो आपके, आपकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है वहाँ पे कांग्रेस किसी, अ, अलग कैंडिडेट को फील्ड करेगी, कि टिकट देगी, या जो बीजेपी है किसी अलग पार्टी को टिकट देगी, बीजेपी जो किसी अलग कैंडिडेट को टिकट देगी और आम आदमी पार्टी किसी अलग कैंडिडेट को टिकट देगी, राइट। बट हमेशा ऐसा ही नहीं होता कि political party ही टिकट देते हैं तभी लोग, अ, इलेक्शन कॉन्टेस्ट करते हैं। कभी-कभी इंडी-, इंडिपेंडेंट लोग भी इलेक्शन को कंटेस्ट करते हैं, है ना, समझदारी के लिए बता दिया, ठीक है। चलिए, parties select their candidate in different ways. जो political parties, अ, अपने कैंडिडेट, जैसे मैंने बोला कि आपका जो आस, आपकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है, कांग्रेस किसी अलग कैंडिडेट को, अ, टिकट देगी, बीजेपी किसी अलग कैंडिडेट को टिकट देगी, राइट, आम आदमी पार्टी किसी अलग कैंडिडेट को टिकट देगी, है ना। तो अब ये जो अलग-अलग कैंडिडेट्स को टिकट्स दिए जाते हैं, इनका सिलेक्शन कैसे होता है? अलग-अलग कंट्रीज में अलग-अलग तरीके से होता है। जैसे कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, उसमें क्या होता है, जो political parties के मेंबर्स होते हैं या सपोर्टर्स होते हैं वो डिसाइड करते हैं किसको टिकट देना है। लेकिन हमारे यहाँ क्या होता है, हमारे यहाँ अगर बीजेपी है तो मोदी जी और अमित शाह डिसाइड करेंगे, अगर कांग्रेस का कैंडिडेट है तो सोनिया गांधी और राहुल गांधी डिसाइड करेंगे। इनको बोला जाता है हाई कमान, राइट। और मान लीजिए आम आदमी पार्टी ने अगर किसी को टिकट दिया है तो अरविंद केजरीवाल, मनीष सिसोदिया डिसाइड करेंगे, राइट। एक बार देखते हैं क्या लिखा है। Party select their candidates in different ways. In the USA member, America में क्या होता है, members and supporters of a party choose the candidate. और ज्यादा से ज्यादातर कन-, ज्यादातर कंट्रीज में आजकल यही चलन है, यही, अ, परंपरा है कि सपोर्टर्स एंड मेंबर्स है, बहुत आइडियल सिचुएशन है, ऐसा ही होना चाहिए। In other countries like India, top party leaders choose candidates for contesting elections, right. अब देखिए ये हमारा कंप्लीट हो गया कंटेस्टिंग इलेक्शन वाला पार्ट। दूसरा हम लोगों ने क्या पढ़ा था, parties put forward different policies and programmes, कि भैया हमें इलेक्शन में अगर आप जिताओगे तो हम आपके लिए ये करेंगे। अलग-अलग political parties ने अलग-अलग, अ, पॉलिसीज और प्रोग्राम्स बताए। अब आपको या हमको यानी जनता को जिस पार्टी, जिस political parties का प्रोग्राम ज्यादा अच्छा लगेगा या, अ, मैनिफेस्टो बोलते हैं इसे, कि हम इलेक्शन जीतने के बाद आपके लिए ये, ये काम करेंगे, जिसका ज्यादा अच्छा लगेगा हम उसी को वोट देते हैं, राइट। आइए देखते हैं इसको डिटेल में समझते हैं। Each of us may have different opinion and views on what policies are suitable for the society.
जाहिर सी बात है हर व्यक्ति मतलब हर इंडिविजुअल का अलग अलग राय हो कि ओपिनियन हो सकता है कि हमारी कंट्री डेवलपमेंट कैसे करेगी। आप कुछ अलग तरीके अलग सलाह दे सकते हैं, मैं कुछ अलग एडवाइस दे सकता हूँ, तीसरा पर्सन कोई अलग एडवाइस दे सकता है, राइट। सबके अलग अलग व्यूज हो सकते हैं कि how India can become a super power like America, है ना, एंड चाइना। देखते हैं अब देखिए क्या होता है इस स्थिति में। गवर्नमेंट तो बड़ी ही पजल्ड हो जाएगी ना, किसकी बात सुने किसकी बात ना सुने, है ना। तो इसके लिए political parties का यहाँ पे रोल बहुत ज्यादा। अब एक क्वेश्चन था ना, why do we need political party. अब देखो political party बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी यहाँ पे, कैसे देखते हैं। सो हाँ, views on what policies are suitable for the society, but no government can handle such a large variety of views. सबके अलग अलग व्यूज हो सकते हैं, इतनी लार्ज वैरायटी ऑफ व्यूज को गवर्नमेंट कैसे अकोमोडेट कर सकती है, नहीं कर सकती है। इसके लिए सिस्टम है, political party है। कैसे? In a democracy a large number of similar opinions, a large number of similar opinions यानी हमारी कंट्री की पॉपुलेशन का मोर देन हाफ लोग जिसको वोट देंगे वही जीत जाएगा। तो लार्ज ओपिनियन, फॉर एग्जाम्पल अब जैसे बीजेपी को लोकसभा में 543 सीट्स में से कितनी सीट्स मिली थी 2019 में? 303, यानी 303 सीट्स मिली थी। देखते हैं, देखिए जो 2000 जो 2019 का इलेक्शन हुआ था लोकसभा का, उसमें टोटल लोकसभा की सीट्स 543 थी, उसमें से बीजेपी को कितनी मिली थी? 303। यानी क्या हुआ? हाँ, a large number of similar opinions, a large number of similar opinions BJP के पक्ष में गया, right, have to be grouped together to provide a direction in which policies can be formulated by the government. तो बीजेपी की पॉलिसीज एंड प्रोग्राम लोगों को ज्यादा अच्छी लगी तो large number of similar views मिल गए, यानी 303 सीट्स मिल गए लोकसभा में, गवर्नमेंट बनाने के लिए एनफ होती है इतनी, है ना। उसके बाद देखिए, this is what the parties do. Political parties यही तो करती हैं। A party reduces vast attitude, vast multitude, vast multitude of opinions into a few basic positions which it supports, right? A government is expected to base its policies on, on the on the line taken by the ruling party. अब रूलिंग पार्टी यानी इलेक्शन के टाइम पे, यानी जब इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे थे तो बीजेपी की जो पॉलिसीज एंड प्रोग्राम थी लोगों को ज़्यादा पसंद आई। अब बीजेपी ने गवर्नमेंट बना लिया तो जो प्रोमिसेस करे थे बीजेपी, क्योंकि ये political party किसने गवर्नमेंट फॉर्म करे, बीजेपी ने, तो बीजेपी पार्टी ने जो भी प्रोमिसेस किए थे अब उन्हीं उन्हीं प्रोमिसेस को फुलफिल करने के लिए या उसी तरह की पॉलिसीज बनाई जाएंगी जो हम लोगों से प्रॉमिस की गई थी कि हम आपके लिए करेंगे, है ना। तो political parties का एक बहुत बड़ा रोल होता है कि वो डिफरेंट व्यू पॉइंट्स को एक नैरो डाउन कर पाते हैं कि मतलब large number of similar views को एकोमोडेट कर पाते हैं, राइट। तो इस तरीके से आ, हमने सेकंड पॉइंट समझ लिया। आइए देखते हैं हमारा थर्ड पॉइंट क्या है। थर्ड पॉइंट है हमारा, हाँ थर्ड पॉइंट है हमारा, parties play a decisive role in making laws for a country. जाहिर सी बात है कि जो पॉलिसीज एंड प्रोग्राम उन्होंने प्रॉमिस किया था उसी को लॉ में बनाएंगे। कैसे? Formally laws are debated and passed in the legislature. कैसे लॉज कैसे बनते हैं? लॉज पहले लोकसभा में डिस्कशन होता है, राज्यसभा में डिस्कशन होता है, फिर Lok Sabha, Rajya Sabha, lower house and upper house दोनों से पास होकर प्रेसिडेंट के असेंट के लिए जाता है, उसके बाद लॉ बनता है। हाँ, प्रोसेस ये होता है। बट इसमें होता क्या है कि अब जो रूलिंग पार्टी है मेजोरिटी में है, तो जो एंड जो हम लोगों ने पढ़ा था ना डेफिनेशन, political party की डेफिनेशन क्या पढ़ा था कि ये अ ग्रुप ऑफ पीपल होता है जो सेम पॉलिसीज एंड प्रोग्राम्स पे एग्री करते हैं, राइट। अब ये सारे लोगों को मौका मिला है कि जनता से जो प्रोमिसेस करके आए हैं कैसे उसे पूरा करेंगे। Since most of the members belong to a political party, they go by the direction of the party. जो पार्टी लीडरशिप डायरेक्शन दे देगी, क्योंकि आफ्टर ऑल पार्टी लीडरशिप ही रिस्पॉन्सिबल होगी for the fulfilment of the promises made by the made by them in front of you know common man, है ना। तो इस तरीके से लॉज uh, बनते हैं। तो हमारा हो गया parties decide, parties play a decisive role in making laws for a country, ये हो गया। अब हमारा फोर्थ पॉइंट है parties form and run the government. जो political parties मेजोरिटी मिलती है वो गवर्नमेंट को फॉर्म करती है और रन करती है। देखते हैं इसमें क्या है। The big policy decisions are taken by political executive that comes from the political party. अब जैसे देखिए बीजेपी की गवर्नमेंट है, हालांकि गवर्नमेंट एनडीए अलायंस की है, बट उसमें मेन पार्टी कौन है जो लीड कर रही है वो बीजेपी है। तो बीजेपी ने जो भी प्रोमिसेस किए थे अब उसको फुलफिल करने का टाइम आ गया, चूंकि गवर्नमेंट में है तो उन प्रोमिसेस को वो लॉ बना के फुलफिल करेंगे। तो ये जो बिग जो बिग पॉलिसी डिसीजंस होंगे, है ना, टेकन बाय पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव यानी prime minister, that comes from the political party, right. हालांकि जो हमारे जो लोकल एमपीज होते हैं उन्होंने जो हमसे प्रॉमिस किया होता है उस पर्टिकुलर एरिया की जो प्रॉब्लम होती है, इस लेवल तक के तो प्रॉब्लम्स को वो सॉल्व करेंगे जो हमारे एमपीज होते हैं भाई, जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी हो गया, वाटर सप्लाई हो गई, स्कूल या हॉस्पिटल की बात हो गई, बट जो बिग पॉलिसी डिसीजंस होते हैं उस पर्टिकुलर पार्टी का टॉप लीडरशिप डिसीजन लेता है, है ना। पार्टीज रिक्रूट, अब देखिए पार्टी, political party का एक फंक्शन और होता है, political parties recruit leaders, leaders को रिक्रूट करते हैं, उनको ट्रेनिंग देते हैं और फिर उनको मिनिस्टर्स बनाते हैं। आखिरकार सारा का सारा काम मोदी जी अकेले तो कर नहीं सकते, He needs the support of other people. तो political parties क्या करती हैं, जैसे अरविंद केजरीवाल की भी पार्टी, उन्होंने क्या किया, अलग-अलग लोगों को रिक्रूट किया अपनी पार्टी में, फिर उनको ट्रेनिंग दी, फिर मिनिस्टर्स बनाया, है ना। तो political parties ये भी काम करती हैं। फिफ्थ पॉइंट देखते हैं, दीज पार्टीज दैट, हाँ बेसिकली दोज पार्टीज, जिन, जिन पार्टीज को इलेक्शन में मेजोरिटी मिल गई तो उन्होंने तो इलेक्शन गवर्नमेंट फॉर्म किया और रन किया, लॉज वगैरह बना रहे हैं, कंट्री की डेवलपमेंट के लिए काम कर रहे हैं। बट जो पार्टीज इलेक्शन में, जो पार्टीज इलेक्शन हार जाती हैं उनका भी बहुत बड़ा अहम रोल होता है। वो गवर्नमेंट की पॉलिसीज एंड प्रोग्राम्स को क्रिटिसाइज करती हैं। इससे क्या होता है, गवर्नमेंट हमेशा अलर्ट रहती है कि कहीं ऐसा कोई काम ना हो जाए कि अपोजिशन को कोई मुद्दा मिल जाए और लोग सड़कों पे उतर आए, है ना। आइए देखते हैं, those parties that lose in the election play the role of opposition to the parties. हालांकि जो 2019 का इलेक्शन हुआ है उसमें किसी political party को एक्चुअली कुछ परसेंटेज ऑफ वोट्स मिलना चाहिए, तभी आप ऑफिशियली अपोजिशन पार्टी हो सकते हो। बट मोदी जी ने इतना अच्छा परफॉर्म किया कि किसी political parties को, यानी अपोजिशन पार्टी बनने के लिए 10% वोट शेयर चाहिए होता है, किसी political parties को मिला नहीं, यानी अपोजिशन है ही नहीं 2019 में ऑफिशियली। बट वैसे तो जितने लोग इलेक्शन हार गए सारे अपोजिशन पार्टीज के ही लोग बोले जाएंगे, है ना। तो जो अपोजिशन पार्टीज होती हैं क्या करती हैं, अपोजिशन पर, हाँ, those parties that lose in the election play the role of opposition to the parties in power. अब जैसे अपोजिशन पार्टी ऑफिशियल नहीं, लेकिन वैसे जितने political parties इलेक्शन लूज कर गई हैं 2019 का लोकसभा वाला इलेक्शन, वो सारी अपोजिशन पार्टीज। फॉर एग्जांपल आप देख सकते हो जैसे राहुल गांधी जी हैं, अब पेट्रोल की प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गई तो देखिए उन्होंने क्या किया, एक मिनट इसको हटा देता हूँ तब आप लोगों को दिखेगा। ये देखिए पेट्रोल के प्राइसेस बढ़ गए तो आ, राहुल, राहुल गांधी जी माला पहना रहे हैं इस बाइक को, यानी अब बाइक डेड हो गई, इतना पेट्रोल महंगा हो गया, बाइक कैसे चला पाओगे, हैं, बाइक चलाए नहीं जा सकते। देखो सिलेंडर को भी उन्होंने गार्लैंड पर, नॉर्मली क्या होता है, ये फूलों की माला किसको पहना जाती है, जो मर जाता है। तो बेसिकली अपोजिशन पार्टी, अब जाहिर सी बात है अगर पेट्रोल की प्राइस राइज होगी या सिलेंडर की प्राइस राइज होगी तो कॉमन मैन परेशान हो गया। यही काम होता है अपोजिशन पार्टीज का कि जो वो लोगों की प्रॉब्लम है वो लोगों के साथ आए और गवर्नमेंट पे प्रेशर बनाते हैं कि आप लोगों की प्रॉब्लम की तरफ ध्यान दो। अब बात बिल्कुल सही है कि अगर अगर सिलेंडर का दाम बढ़ेगा या पेट्रोल के प्राइसेस का, पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ेंगी तो कॉमन मैन को ही तो प्रॉब्लम होगी, है ना। आइए देखते हैं और क्या फंक्शन होता है। So role of opposition to the parties in power by voicing different views and criticizing government for its failure or wrong policies, right. अगला देखते हैं, opposition parties also mobilize, hmm, Opposition parties also mobilize opposition to the government. Government से मान लीजिए गलती से कोई ऐसा काम हो गया कि आ, जो कॉमन मैन के इंटरेस्ट के अगेंस्ट है, तो लोगों के मोबिलाइज भी करते हैं, मूवमेंट्स वगैरह भी करते हैं, सो दैट गवर्नमेंट प्रेशर बना सके, राइट। गवर्नमेंट प्रेशर बना सके और लोगों की निगाह में दिखा सके, देखो ये पार्टी जिसको आपने वोट दिया है वो आपके लिए अच्छा काम नहीं कर रही है, इसलिए नेक्स्ट टाइम हमें ही वोट देना है ना। अब देखिए <laughs> अब जो हमारा सिक्स्थ है वो हमारा ये रहा, parties shape public opinion. Parties shape public opinion, एक सेकेंड, हाँ, पार्टीज शेप पब्लिक ओपिनियन। अब ये पब्लिक ओपिनियन, जैसे हमने बोला था जो जो political parties इलेक्शन लूज कर जाती है वो भी पब्लिक ओपिनियन को शेप करती है, और जो पार्टी पावर में होती है वो भी पब्लिक ओपिनियन को शेप करती है। पब्लिक ओपिनियन को कैसे शेप किया जाता है? जैसे मान लीजिए उस पार्टी का, उस पर्टिकुलर पार्टी का जो टॉप लीडरशिप है वो इंटरव्यूज में अपने थॉट शेयर करता है, राइट, कि भाई हम अभी तो पावर में आए हैं, अभी हम आपके लिए ये काम करते हैं, बाद में हम आपके लिए और भी आगे चल के और भी बड़े डेवलपमेंटल काम करेंगे, है ना। तो उनके इंटरव्यूज को सुन करके जनता को लगता है नहीं यार ये आदमी को थोड़ा सा टाइम मिलना चाहिए। अब जैसे फॉर एग्जांपल हम अरविंद केजरीवाल की बात करते हैं, तो पहली बार उनको जो दिल्ली में दिल्ली के चीफ मिनिस्टर बने थे तो बहुत बहुत दिन तक उनकी गवर्नमेंट नहीं चल पाई, लेकिन जितनी भी चल पाई थी लोगों को पता चल गया था आदमी काम करेगा, तो लोगों ने फिर अगेन उनको वोट दिया, है ना। इस तरीके से आइए एक बार डिटेल में देखते हैं। Parties shape public opinion. Political parties raise and highlight issues जो भी जनता के होते हैं। Parties have lakhs of members and activist spread all over the country, right. इनका एक बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन होता है political parties, एक्टिव मेंबर्स होते हैं। जैसे मैंने दिखाया कि हर पॉलिटिकल पार्टी क्या करती हैं, जो नेशनल political parties होती हैं हर स्टेट में अपने एक वो स्टेट का प्रेसिडेंट अपॉइंट कर देती हैं, बोलते हैं भाई ये तुम्हारी जिम्मेदारी है इस इस स्टेट, इस पर्टिकुलर स्टेट में, इवन डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी वो, वो प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं कि इस पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट में पार्टी को जितवाने की जिम्मेदारी आपकी है, राइट। तो ये लोग क्या करते हैं, ये जो ये जो lakhs of members and activist होते हैं जो all over the country spread हो, तो क्या करते हैं, मेनी ऑफ, हाँ, वो हमारे वो लोग जनता के बीच में जाते हैं और अपने गवर्नमेंट के द्वारा लिए गए स्टेप्स, जनता के हित में जो स्टेप्स लिए गए होते हैं उनके बारे में लोगों को अवेयर करते हैं, है ना। इस तरीके से जनता अपनी राय बनाती है कि भाई वोट किसको देना है अगले इलेक्शन में। Many of the pressure groups, हर पॉलिटिकल पार्टी के प्रेशर ग्रुप होता है, राइट। जैसे कि अब देखिए ये, ये भारतीय राष्ट्रीय छात्र संगठन एनएसयूआई है, राइट, या किसानों का संगठन है, है ना। Many of the pressure groups are the extensions of the political parties among different sections of society.
मजदूरों का संगठन हो सकता है, ट्रेडर्स का ऑर्गेनाइजेशन हो सकता है, जो अलग अलग political parties को सपोर्ट करते हैं, है ना। Parties parties sometimes also launch movements for the resolution of problems faced faced by the people. Hmm. Opinions opinions in the society crystallize on the lines parties take. Basically कहने का मतलब यह है जो political parties होती हैं वो पब्लिक ओपिनियन को शेप करने का भी काम करती हैं with the help of their members and active supporters, क्योंकि ये सपोर्टर्स एंड एक्टिव मेंबर्स लोगों के बीच में जाते हैं, उनको अवेयर करते हैं कि भाई हमारी गवर्नमेंट आपके लिए क्या करती है या आपकी और क्या प्रॉब्लम है, हम आपके लिए क्या कर सकते हैं, है ना। तो टॉप लीडरशिप टॉप लीडरशिप के पास वो मैसेज पहुंचाते हैं, कन्वे करते हैं। अकॉर्डिंगली टॉप लीडरशिप डिसीजन लेता है कि भाई इस इस पर्टिकुलर इलेक्शन में आ, कौन से आ, किस मतलब पार्टी किस कैंडिडेट को टिकट देगी, है ना। मतलब ग्राउंड लेवल की जानकारी तो टॉप लीडरशिप को नहीं होती ना, ये जो एक्टिव मेंबर्स होते हैं वही तो उनको इन्फॉर्म करते हैं, है ना। चलिए नाउ हमारा सेवेंथ आ गया, सेवेंथ पॉइंट है हमारा, political parties provide people access to government machinery and welfare schemes implemented by the government. बहुत ध्यान से सुनिएगा, इस ये वाली इशू तो आप लोगों ने भी आ, कभी ना कभी फेस किया होगा या आपने किसी अपने फ्रेंड को देखा होगा। जब आप किसी गवर्नमेंट ऑफिस में जाते हैं और कई चक्कर लगाने के बाद भी आपका काम नहीं होता तो क्या होता है, आप अपने लोकल एमएलए के पास जाते हैं, एमपी के पास जाते हैं और वो लोकल एमएलए और एमपी एक फ़ोन करते हैं, आपका काम तुरंत हो जाता है, या लेटर हेड पे लिख करके देते हैं, आपका काम तुरंत हो जाता है। या हॉस्पिटल मान लीजिए ठीक से पेशेंट को ट्रीट नहीं कर रहा है, गवर्नमेंट हॉस्पिटल की बात कर रहा हूँ, तो उस एरिया के जो एमपी हैं या एमएलए हैं उन्होंने एक फ़ोन कर दिया, लेटर लिख दिया, आपका काम हो जाता है। या स्कूल में एडमिशन नहीं हो रहा है, आप डिजर्व करते हो पर फिर फिर भी एडमिशन नहीं हो रहा है, तो जो इस एरिया के एमएलए या एमपी होते हैं लेटर लिख देते हैं या फ़ोन कर देते हैं, आपका काम हो जाता है। आइए देखते हैं डिटेल में क्या है। For an ordinary citizen, actually होता क्या है, देखिए जो हमारे जो लोकल लीडर्स होते हैं वो इलेक्शन के टाइम पे हमसे वोट मांगने आते हैं और उनको हम फेस टू फेस जानते भी हैं, लेकिन जो गवर्नमेंट ऑफिस में जानते हैं जाते हैं, जो गवर्नमेंट ऑफिस में जो ऑफिसर्स होते हैं उनका ट्रांसफ़र होता रहता है ना, तो हमारे लिए नए होते हैं, राइट। तो instead of approaching to government officers, public को ये ईजी लगता है कि भाई हम हमारे आ, हमारे जो एमएलए हैं या जो हमारे एमपी हैं उसको उनको अप्रोच करने में हम जनता काफ़ी कंफर्टेबल फील करती है, है ना। So for an ordinary citizen it is easy to approach a local party leader. मान लीजिए आपका आपका एमसीडी में या मान लीजिए जो भी लोकल बॉडी है आपकी, आपका काम नहीं हो रहा है, आप अपने एरिया के काउंसिलर के पास जाइए, वो लिवाया जाएगा, आपका काम हो जाएगा, है ना, या फ़ोन कर देगा, कॉल कर देगा। For an ordinary citizen it is easy to approach a local party leader than a government officer. Very true. Parties provide people access to government machinery. कई बार जो कॉमन मैन होता है उसको पता नहीं होता कि गवर्नमेंट की क्या स्कीम्स हैं, गवर्नमेंट ने विमेन के लिए या चिल्ड्रन के लिए या पुअर पीपल की वेलफेयर के लिए, जैसे कि विडो पेंशन हो सकता है या ओल्ड एज पेंशन हो सकती है, हाँ, या जैसे हमारे केजरीवाल जी ओल्ड दिल्ली में क्या है कि जो ओल्ड पीपल होते हैं उनको वो तीर्थ यात्रा कराते हैं फ्री में, है ना। तो इसमें भी अगर आ, इस स्कीम का फ़ायदा उठाने में कोई दिक्कत हो रही है तो जो उनकी political party के एक्टिविस्ट्स हैं या सपोर्टर्स हैं वो हेल्प करते हैं, एक्टिव मेंबर्स वगैरह हेल्प करते हैं लोगों की इस स्कीम का फ़ायदा उठाने में। और आ, कई बार तो यहाँ तक देखा गया है कि जो ई डब्ल्यू एस के एडमिशन्स होते हैं दिल्ली में, तो आम आदमी पार्टी के जो एक्टिव मेंबर्स हैं या आ, वो लोग जाकर के लोगों के फॉर्म तक भर देते हैं, काफ़ी हेल्प करते हैं, विच इज़ क्वाइट गुड, है ना। So political parties provide people access to government machinery and welfare schemes implemented by the government. For an ordinary citizen, it is easy to approach a local party leader than a government officer. दोस्तों, आई होप आपको मजा आया। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.